नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, औरत की ये एक चीज खुली होने पर बहुत बुरा माना जाता है। आप बिल्कुल भी ना खोलें, खासकर रात के समय। कौन सी है वो चीज, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, औरत की एक चीज खुली होने पर वह अपनी बर्बादी स्वयं कर लेती है, साथ ही उसके परिवार पर भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। शास्त्रों में भी औरत की यह चीज खुली होना बहुत बुरा माना गया है। दोस्तों, कहा जाता है कि औरत को समझना बहुत ही मुश्किल काम होता है, क्योंकि औरत हमेशा से ही पुरुषों के लिए किसी पहेली से कम नहीं होती है। हम आपको बता दें, एक महिला को हम माँ, बहन, पत्नी, दादी और दोस्त के किरदार में देखते हैं और वह अपने किरदार को बहुत ही खूबी से निभाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं, औरत की एक चीज खुली होने पर सबसे बुरा माना जाता है। यहाँ तक कि शास्त्रों में भी इस बात का उल्लेख मिलता है। दोस्तों, हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, सामुद्रिक शास्त्र में महिलाओं के रंग और उनकी बनावट के बारे में संपूर्ण जानकारी दी गई है। ऐसे में औरतों का स्वभाव देखकर उनका चरित्र जाना जा सकता है। इसके अलावा महिला के व्यक्तित्व और स्वभाव के बारे में भी काफी जाना जा सकता है। तो ऐसे में आज हम आपको बताने वाले हैं कि शास्त्रों में ऐसा क्या बताया है कि महिलाओं के बारे में जो कि सबसे गलत माना जाता है। आइए जानते हैं इसके बारे में, जिसे जानकर आप चौंक जाओगे और हो जाओगे अचंभित। दोस्तों, नंबर एक है, धार्मिक शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को हमेशा ही अपने बालों को बांधकर रखना चाहिए। कहते हैं कि महिलाओं के बालों को खुला रखने का मतलब होता है कि वह किसी का शोक मना रही हैं, इसलिए महिलाओं को हमेशा बालों को बांधकर रखने की सलाह दी जाती है। पौराणिक मान्यताओं व कथाओं के अनुसार जब माता सीता का विवाह भगवान राम से हुआ था, तब उनकी माता ने उनके बाल बांधते हुए कहा था कि तुम कभी भी अपने बालों को खुला मत रखना, क्योंकि बंधे हुए बाल हमेशा रिश्तों को बांधकर रखते हैं और खुले बाल रिश्तों को जुड़ने नहीं देते हैं। माना जाता है कि महिलाओं को बाल केवल तभी खुले रखने चाहिए जब वह एकांत में अपने पति के साथ में हो।
इसके अलावा उन्हें हर समय अपने बालों को बांध कर ही रखना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार जो महिला बालों को खुला रखती है तो नकारात्मक शक्तियां, बुरी शक्तियां उसे अपना शिकार बना लेती हैं। ऐसे में घर में लड़ाई झगड़े होने शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा यदि कोई महिला रात में बालों को खोलकर सोती है तो ऐसी महिला पर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव हमेशा बना रहता है। रात के समय में भी किसी भी महिला को अपने बालों को खोल कर नहीं सोना चाहिए। बालों को खोलकर सोना न केवल बड़े बुजुर्गों बल्कि शास्त्रों में भी इसे बहुत गलत माना गया है। और दोस्तों नंबर दो है बालों से टपकता पानी। दोस्तों पुरानी मान्यताओं और chanakya neeti के अनुसार किसी भी महिला को नहाते समय अपने बालों को पोंछ लेना चाहिए। ज्यादा समय के लिए बालों से टपकता हुआ पानी कर्ज को बढ़ावा देता है। इसके अलावा धीरे धीरे घर परिवार संकट में आ सकता है। बालों से टपकता हुआ पानी व्यक्ति को कर्ज का भागीदार बनाता है, इसलिए तुरंत बालों पर तेल लगाकर बालों को सुखा ले, इसी में आपकी भलाई है। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक था। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।